एक सफर नामा और कैसे हैं आप आप सब अच्छे ही होंगे जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने सफर में आपको लेके चलते हैं किसी खुच्चूरत जगह पर तो आज हम ऐसे ही एक पेमस जगह पे लेके आ गए हैं आपको तो हमारी वो जगह है लगनो की शुक्ला चाथ पान है तो आज हम यहां पर लेते हैं चाथ का मज़ा तो दोस्तों अम लोग शुक्ला चाथ हास बहुत चुक्य है और अगर आप भी हाना चाहते हैं और आप नहीं बहुत आ रहे हैं लगनों से बाहर तो यहां से नीरस रेल वे स्टेसन चार बाग अगर आप पहुसते हैं वहां से 15-20 रुपे में आप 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 आटो लेके चुका जिसका नाम वहां से आप walking distance पढ़ेगा वहां से आप आराम जिहां आ सकते हैं और अगर कोई सज्जन आपको मिल गया तो आपको यहां तक पौचा भी देगा यहीं लगनों की खासियत है तो हम अल्रेडी अपनी चार ले चुके हैं और यह है चार आप देखिए तो अब देर में करते हुए हम जा रहे हैं अपनी चार का लूप उठाने लिए तब तक कि आप भी हमारे वीडियो में चार का लूप उठाईए और दोस्तों यहां पर आपको आलू चाट मतर चाट पानी के बताशे दही चटनी के बताशे खाने को मिल जाएंगे जिनके र बता से 20 रुपए पर प्लेट साथ ही यहां पर आप घर बैठे भी ओर्डर पेस कर सकते हैं इनके हां जमेटो फैसिलिटी भी उपलब्द है तो गाइस मैंने अपनी चाट तो खाली है और चाट वाकई में बहुत टेस्ती थी अब मैं खाने जा रही हूँ इनकी चाट अब मैं खाने जा रही हूँ यह चाट साही में चाट बहुत ही क्रंची है और साथ में चर्पटी भी बोलेंगे नहीं को चाट इंजॉय करेंगे अभी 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 आपको चाट बहुत ही टेस्ती और यह चाट इंजॉय करने के बाद हमारी दूसरी इंग स्टार्ट होने वाली है जिसमें हम खाने वालें पानी के पता से प्लाट इंग सक्षर्ण एंग क्रूप अच्सराइब के लुट हुट है आर रांताता है हुट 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 अबग हुट तो फ्रेंट्स अब हमने यहां पर चाट भी खा ली और बताशे भी खा ली है लुफ तो खा ली है चाट एंब बताशे का अब बैड़ें अपने नेक्ट जैस्टीनेशन की तरफ और यहां की जो शाट है वह वह बहुत टेस्टी होती है बहुत ही क्रंची और अपने हिसाब अब उसको चट्पटा या खट्टा मीठा कैसा भी बनवा सकते हैं हमने चट्पटी चाट बनवाई थी जो बहुत ही टेस्टी थी और बात करें अगर लखनाओ की तो लखनाओ फेमर्स है अपने जाइके के लिए और जाइके में भी बात करें तो शुकला चाट बंडार की चाट का तो फिर जवाब भी नए तो अगर आप लखनाओ में है या आप नहीं बाहर से लखनाओ आई हुए हैं तो आप तो अगर लखनाओ के हैं तो अगर आप एक बार यहाँ पर चाट खाएंगे तो आपके कदम अपने तरह चाट के स्वाद लेने के लिए और अगर आ बाहर से आ रहा है तो आप भी जरू यहां ट्राइ कीजिए और अगर आप खाते हैं तो आप अपने आप ही दूसरों को रेक्मेंट करेंगे चाट खाने के लिए इतनी पुरानी दुकान होने की वज़े से चाट का स्वाद वैसा ही पुराना और बिल्कुल जबरदस्त स्वा और चाट का स्वाद लीजिए और साथ ही हमाई चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए